Please subscribe the channel and press the bell icon for latest update. Video को लाइक और शेयर करना ना भूलें।
Tokyo Olympics में भारत की शानदार शुरुआत, भारतीय वेट लिफ्टर Mirabai Chanu ने जीता रजत पदक। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Pratiyogita Sansaar में। जी हां, भारतीय वेट लिफ्टर Mirabai Chanu ने Tokyo Olympics में Silver medal जीतकर इतिहास रच दिया है। उन्होंने महिलाओं के 49 किलोग्राम वर्ग में 202 किलोग्राम वजन उठाकर यह पदक हासिल किया। Mirabai Chanu ओलंपिक में वेट लिफ्टिंग में रजत पदक लाने वाली पहली भारतीय एथलीट बन गई हैं। लेकिन यहां तक पहुंचने का Mirabai Chanu का सफर अत्यंत कठिनाइयों भरा रहा है। तो आइए नजर डालते हैं Mirabai Chanu के प्रारंभिक जीवन पर। मीराबाई 8 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को मणिपुर के एक छोटे से गांव में जन्मी व पली बड़ी। Mirabai Chanu की लंबाई लगभग 4 फुट 11 इंच है। जब मीराबाई छोटी थी उन दिनों मणिपुर की ही एक महिला वेट लिफ्टर कुंजू रानी देवी, जो उस समय स्टार हुआ करती थी और एथेंस ओलंपिक में खेलने गई थी, बस वही दृश्य मीरा के जहन में बस गया और छह भाई बहनों में सबसे छोटी मीराबाई ने वेट लिफ्टर बनने की ठान ली। गांव में ट्रेनिंग सेंटर नहीं था, 50-60 किलोमीटर दूर ट्रेनिंग के लिए जाया करती थी। डाइट में रोजाना दूध और चिकन चाहिए था, लेकिन एक आम परिवार की मीरा के लिए वो मुमकिन न था। लेकिन उन्होंने इसे भी आड़े नहीं आने दिया। एक समय तो बात यहाँ तक आ पहुंची थी कि अगर रियो ओलंपिक में क्वालिफाई नहीं कर पाई तो वो खेल छोड़ देंगी। 11 साल में मीराबाई अंडर 15 चैंपियन बन गई थी और 17 साल में जूनियर चैंपियन। और जिस कुंजू रानी को देखकर मीरा के मन में चैंपियन बनने का सपना जागा था, अपनी उसी आइडल के 12 साल पुराने राष्ट्रीय रिकॉर्ड को मीरा ने 2016 में एक सौ बानवे किलोग्राम वजन उठाकर तोड़ डाला। लेकिन रियो ओलंपिक में Mirabai Chanu का प्रदर्शन बहुत खराब रहा और जो भार मीरा रोजाना प्रैक्टिस में आसानी से उठा लिया करती थी, उस दिन ओलंपिक में मानो उनके हाथ बर्फ की तरह जम गए। वह अपने वर्ग में मीरा सिर्फ दूसरी ऐसी खिलाड़ी थी जिनके नाम के आगे लिखा गया डू नॉट फिनिश। लेकिन जब भारतीय खेल प्रेमियों ने यह खबर पढ़ी तो मीराबाई रातों रात भारतीय प्रशंसकों की नज़र में विलन बन गई। नौबत यहाँ तक आ गई कि 2016 के बाद वो डिप्रेशन में चली गई और उन्हें हर हफ्ते मनोवैज्ञानिक सेशन लेने पड़े। लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी और अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धाओं में जोरदार वापसी की। उसके बाद उन्होंने 48 किलोग्राम के अपने वजन में वर्ग में लगभग अपने से 4 गुना ज़्यादा वजन यानी एक सौ चौरानवे किलोग्राम वजन उठाकर मीरा ने 2017 में वर्ल्ड वेट लिफ्टिंग में गोल्ड मेडल जीता।
पिछले 22 साल में ऐसा करने वाली मीराबाई पहली भारतीय महिला बन गई थी। 2018 के कॉमनवेल्थ में उन्होंने गोल्ड मेडल जीता और इस बार 2020 के और टोक्यो ओलंपिक्स जो 2020 में होने थे लेकिन पोस्टपोन होकर कोरोना की वजह से 2021 में हुए, इसमें mirabai chanu ने इतिहास रच दिया। उन्होंने उनचास किलोग्राम में रजत पदक हासिल किया और ये वेट लिफ्टिंग में मात्र दूसरी बार है जब भारत ने ओलंपिक में मेडल जीता है। सच ही कहा है कि मंजिलें उन्हीं को मिलती हैं जिनके सपनों में जान होती है। पंखों से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है।